नई लेटस्ट अप्टेट के लिए हमारे बीदी के न्यूस चैनल को सब्सक्राइब कीजिये और इस बेल आइकॉन को भी जरूर दबाए ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहे कैदी नमबर 106 बने सलमान खान जमीन पर सोना पड़ेगा खाने में मिली चनी की दाल, पत्तागोबी और रोटी, जेल में फूट फूट कर रो रहा है सलमान खान, जेल के बाहर खड़े लोगों नवहंगामा कर दिया है और आतंकवादी सलमान खान को छुडाने के लिए दंगे कर रहे है प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी ने कहा है कि कानून के साथ किसी भी प्रकार की छेड़चाड बरदास्त नहीं की जाएगी नमस्कार दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हम बहुत सारी ऐसी खबरों के बारे में आपको बताएंगे जो किसी दूसरे न्यूस चेनल ने नहीं दिखाई है यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी मिल सके सल्मान खान जोगपूर सेंट्रल जेल में कैदी नंबर 106 बन गए है और उन्हें जेल के वार्ड नंबर 2 में रखा गया है जोगपूर डियाईजी जेल विक्रम सींग ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि सल्मान खान का मेडिकल टेस्ट किया गया और उन्हें कोई मेडिकल समस्या नहीं है उन्होंने कोई मांग नहीं की है हम उन्हें कल जेल की वर्दी देंगे सल्मान को आसाराम से अलग चार स्तरिय सुरक्षा में रखा गया है शुक्रवा को सल्मान के रिष्टेदार उन्हें मिलेंगे विक्रम सिंध ने कहा कि ब्रहस्पतिवार शाम को सल्मान को जेल से खाने के लिए बर्तन दिये गए उन्हें खाने में चने की डाल, पत्ता, गोबी की सबजी और रोटियां दी गई उन्हें सुबह नाश्ते में दलिया और चाय दिया जाएगा इसके अलावा खिचरी की भी व्यवस्था है सल्मान ने डियाईजी से कहा कि जोगपुर से उनका खास लगाव है, पता नहीं क्यों उन्हें ने कहा कि इस सजा के बाद भी उनका जोगपुर से लगाव कम नहीं होगा सल्मान ने कहा कि पहले भी वे तीन बार जोटपुर जेल में रहे चुके है इस बार कोई नई बात नहीं है बियाई जी ने कहा कि सल्मान को पानी भी वही दिया जाएगा जो सभी कैदी पीते हैं उन्होंने कहा कि सल्मान जब जेल में आये थे तो उन्हें वीपी की शिकायत थी और तनाव में भी थे। लेकिन अब वे नॉमल हैं, उनका दो बार मेडिकल करवाया गया है। झाल